Welcome dear students, unique rankers में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आप सभी वेट कर रहे थे कि हमारा जो अप्रैल वाला सेशन है उसका एडमिट कार्ड है वो रिलीज़ किया जाएगा, लेकिन हमारा एडमिट कार्ड तो अभी तक आया नहीं है। लेकिन हमें देखने को, सुनने को और क्या समझने को मिल रहा है कि एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन होगा। अब यहाँ पे एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाएगा या फिर हमारा जो JEE Main 2021 जो अप्रैल वाला सेशन है उसका एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया जाएगा। अब इसी पॉइंट पे हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, तो चलो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को बिना किसी देरी के। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन से वो आपको मिल जाए। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो, ठीक है। अब यहाँ पे दोबारा से स्टार्ट हो चुका है वही बात और वही पॉइंट जो सबसे पहले हमारा जब कोविड पहले आया था और जहाँ पे हमारा जेईई मेंस का एग्ज़ाम है वो उस वहाँ पे बीच में फंस गया था। अब इस बार भी क्या हुआ है कि वही सेम सिचुएशन हुई है और हमारा जो जेईई मेंस का एग्ज़ाम है वो बीच में फंस गया है। अब यहाँ पे जो अप्रैल और जो हमारा मई का एग्ज़ाम है वो अभी तक पेंडिंग है और उन एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाना है, लेकिन यहाँ पे कोविड के रहते ये सिचुएशन से वो अभी नहीं हो सकती है। बहुत सी सरकारों ने, बहुत सी स्टेट्स के अंदर यहाँ पे लॉकडाउन है वो लग चुका है और वहाँ पे एग्ज़ाम्स करवाना बहुत पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पे दोबारा से ये कसमकस अभी स्टार्ट हो गया है कि जेईई मेंस का एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन होगा या फिर कंडक्ट है वो कराया जाएगा। यहाँ पे फिर से खिलवाड़ है वो किया जाएगा बच्चों की थिंकिंग के साथ। बार बार उनको ये बताया जाएगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहा है, एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है, इस डेट को आपका एग्ज़ाम है, नहीं अभी एग्ज़ाम नहीं होगा, फिर से एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा। अब देखिए यहाँ पे साफ और सिर्फ एंड जो स्टेट मेरा जो ओपिनियन है वो यही है कि हमारा एग्ज़ाम से वो कंडक्ट है वो कराया जाना चाहिए। जो अप्रैल वाला एग्ज़ाम है कम से कम वो एग्ज़ाम्स तो हमारा भी कंडक्ट करवा लेना चाहिए, क्योंकि बच्चों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। क्योंकि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अप्रैल वाले एग्ज़ाम्स के लिए स्पेशल पूरी प्रिपरेशंस कर दी है उन्होंने, या फिर मार्च जो मार्च या फिर अप्रैल का जो फरवरी का एग्ज़ाम है वो उन्होंने नहीं दिया, डायरेक्ट अप्रैल पर उन्होंने फोकस किया था। अब अप्रैल का उन्होंने इतना ध्यान दिया था, इस बार इन्होंने सोचा था कि अप्रैल के एग्ज़ाम्स के अंदर काफ़ी अच्छा स्कोर करेंगे हम, इस बार अप्रैल का एग्ज़ाम जेईई मेंस तोड़ ही देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो डिसअपॉइंट होंगे इस पॉइंट से कि एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन कर दिया जाए बिना बात के, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात मेरी गलत भी हो सकती है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे को ये कहेंगे सर आप ये कैसे कह सकते हो, यहाँ पे कोविड की सिचुएशन है वो वापस आ गई है, क्या हमें हमारी जान है वो प्यारी नहीं है, एग्ज़ाम इतना नहीं है, एग्ज़ाम तो बाद में भी हो जाएगा। लेकिन मतलब ये बात तो मैं भी समझता हूँ, मुझे भी पता है कि एग्ज़ाम है वो बाद में भी हो सकता है। आपकी हेल्थ है वो मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप सभी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और मैं यही कहूँगा अगर अभी आप अगर ध्यान दे रहे हो तो प्लीज़ अगर आप कोविड को थोड़ा सीरियस लीजिए, पॉइंट्स पे ध्यान दीजिए। अगर अभी भी अगर आप घर से बाहर जाते हो तो मास्क लगाइए, थोड़ा अपनी हेल्थ को ध्यान रखिए, ताकि अगर एग्ज़ाम हो भी तो हम उस चीज़ के लिए तैयार रहें। मतलब हम कहीं ऐसा ना हो कि भी हम ध्यान ही नहीं दे रहे भी कोविड कोविड कुछ भी नहीं है और ऐसे बाहर निकल रहे हैं। अगर हमें बाई चांसली अगर बीमार हो गए हम भी कोविड हो गया तो हम एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, फिर एग्ज़ाम चाहे पोस्टपोन हो चाहे ना हो, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए, आपको कुछ ना हो। बाकी जो JEE Mains NTA जो करेंगे वो करेंगे ही, मैं भी मुझे लगता है कि वो हमारे हक़ में ही करेंगे, ठीक है। और मैं यहाँ पे इस चीज़ के लिए अग्री नहीं हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेरा भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ओपिनियन है कि फिफ्टी परसेंट एग्ज़ाम पोस्टपोन होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट एग्ज़ाम पोस्टपोन वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बारे में हम इससे ज़्यादा और कोई बात नहीं कर सकते। और जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था एडमिट कार्ड के बारे में ग्यारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख के बीच में, लेकिन हमारा एडमिट कार्ड है वो ग्यारह तारीख को ही आ जाना चाहिए था, ठीक है। जो हमारा एडमिट कार्ड है वो ग्यारह तारीख को आ जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक रिलीज नहीं हुआ। तो इसका मतलब है यहाँ पे कुछ ना कुछ तो खिचड़ी है वो पक रही है एनटीए वालों के के मन में, अभी तक कुछ पता नहीं है क्या कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही कोई अपडेट्स आएगी आप सभी को बता दिया जाएगा। अगर एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है तो उसके बारे में, अगर आपका एडमिट कार्ड रिलीज होता है तो उस चीज़ के बारे में आपको बता दिया जाएगा। मे भी मुझे लगता है कि आपका एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर पोस्टपोन भी हो सकता है, सारी सिचुएशन है अभी। और यहाँ पे एक बात और मैं कहना चाहूँगा, काफ़ी स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे फुल्ली लॉकडाउन है अभी लग चुका है, ठीक है। वहाँ पे फुल्ली लॉकडाउन लग गया है तो वहाँ पे कुछ भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ये बात भी मान सकते हैं कि उन स्टेट्स के लिए एग्ज़ाम्स को पोस्टपोन कर दिया जाए, ठीक है। तो कुछ भी हो सकता है, अभी हम कुछ नहीं कह सकते। बाकी आप सभी को बस यही बताने के लिए मैंने इस वीडियो में आया हूँ, ठीक है। तो thank you, keep learning and keep watching my channel.